हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 6.1 का Question number 10। तो Question number 10 क्या कहता है, draw a number line and answer the following. यहाँ पे हमें एक नंबर लाइन ड्रॉ करना है और उसमें चार पार्ट्स दे रखे हैं, इनको हमें आंसर करना है। तो यहाँ पे ए वाला पार्ट कहता है which number will we reach if we move four numbers to the right of minus two. तो पहले हम यहाँ पे एक नंबर लाइन बना लेते हैं। ये हमने नंबर लाइन बना ली, यहाँ पे ये ज़ीरो लिखा, ये one two three four five six seven और इस तरह से ये चलता चला जाएगा। लेफ्ट साइड में यहाँ पे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, minus seven, minus eight. अब यहाँ पे कहता है कि माइनस टू के हमें फोर नंबर राइट में मूव करना है। तो हम पहले कहाँ जाएंगे, माइनस टू पे जाएंगे और राइट में फोर नंबर्स मूव करना है। तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो हम कहाँ पे पहुँच गए, टू पे पहुँच गए। तो यहाँ पे ए के आगे लिख देंगे हम टू। बी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो बी वाला पार्ट हमारा क्या कहता है, which number will we reach if we move five number to the left of one. अब यहाँ पे वन कहाँ है हमारा, ये है, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या करना है, लेफ्ट में फाइव मूव करना है। तो यहाँ से वन टू थ्री फोर फाइव, तो हम कहाँ पे पहुँच गए, माइनस के फोर पे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे माइनस फोर। अब अगर हम सी वाला पार्ट देखें तो सी वाला पार्ट क्या कहता है, if we are at minus eight on the number line in which direction should we move to reach minus thirteen. तो कहता है कि अगर हम नंबर लाइन में माइनस एट पे खड़े हैं और हमें माइनस थर्टीन पे जाना है तो हमें किस डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो, जैसे ये नंबर लाइन है, ये माइनस एट है, माइनस एट के बाद क्या आएगा, माइनस का नाइन आएगा, उसके बाद में यहाँ पे माइनस टेन, फिर माइनस इलेवन, फिर माइनस ट्वेल्व, उसके बाद में आएगा माइनस का थर्टीन। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये माइनस नाइन है, ये माइनस थर्टीन है, तो हमें किस डायरेक्शन में मूव करना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में। और ये डायरेक्शन हमारी क्या है, लेफ्ट डायरेक्शन। तो यहाँ पे सी वाले के साथ हम क्या लिखेंगे, टू दी लेफ्ट. अब यहाँ पे हम डी वाला पार्ट देख लेते हैं। तो डी वाला पार्ट क्या कहता है, if we are at minus six on the number line in which direction should we move to reach minus one. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर हम माइनस सिक्स पे हैं नंबर लाइन में तो हमें माइनस वन पे जाना है, तो किस डायरेक्शन में हमें मूव करना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे ये नंबर लाइन है, यहाँ पे ये माइनस सिक्स है, यहाँ पे ये माइनस वन है, तो हमें इस नंबर पे पहुँचना है, तो हमें किस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, इस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा। और ये कौन सी डायरेक्शन है, ये राइट डायरेक्शन है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे डी वाले के साथ टू दी राइट.
लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।